Buddhism. दोस्तों, आज मैं आपको ऐसे समय से अवगत कराने वाला हूं जिसे इंडियन Ancient History का वाटरशेड मोमेंट बोला जा सकता है। यह कहानी है सिक्स्थ और फिफ्थ सेंचुरी बीसी की, जब नॉर्थ इंडिया के गंगा यमुना के अपर दुआब में आर्यन कल्चर अपने पीक पर पहुंच चुका था। दोस्तों, जैनिज्म के लेक्चर में हमने देखा कि किस प्रकार इस दौर में कई तरह के रिलीजियस सेक्ट्स का राइज हुआ। हमने देखा कैसे सोसाइटी की सोशल, इकोनॉमिक और पॉलिटिकल कंडीशंस किसी भी रिलीजन के राइज होने का प्राइमरी कारण होती हैं। इन रिलीजियस सेक्ट्स में से जैनिज्म के साथ Buddhism ऐसा दूसरा सेक्ट था जो इंडियन सबकॉन्टिनेंट में वाइडली स्प्रेड हो पाया। इंडिया में ही नहीं, Buddhism का इन्फ्लुएंस आज आपको पूरे वर्ल्ड में देखने को मिलेगा। कंपैरिजन के तौर पर देखें तो जैनिज्म इंडिया में ही कंफाइंड होकर रह गया। तो दोस्तों, शुरू करते हैं डिस्कशन Buddhism के कॉजेज ऑफ ओरिजिन से। Causes of origin of Buddhism. दोस्तों, क्योंकि Buddhism और जैनिज्म लगभग एक ही समय पर राइज हुए, इसलिए दोनों के ओरिजिन के कॉजेज भी सेम ही थे। संक्षिप्त में देखें तो लेटर वैदिक कल्चर में वर्ण सिस्टम का रिजिड स्ट्रक्चर और बर्थ पर बेस्ड होना न्यू रिलीजन्स के राइज का एक कारण बना। दूसरा और सबसे मेन कॉज था मिड गैंजेटिक प्लेन्स में wide spread agriculture based economy का राइज होना। तीसरा, कॉइन्स के यूज से ट्रेड और कॉमर्स बढ़ा, जिससे वैश्यास का सोसाइटी में इंपॉर्टेंस बढ़ता गया और वो अपनी सोशल स्टेटस बढ़ाने के लिए नए रिलीजन्स की ओर आकर्षित हुए। और फाइनली सोसाइटी के कंजर्वेटिव लोग पुरानी लाइफस्टाइल की मांग करने लगे। दोस्तों, इन सभी पॉइंट्स को आप डिटेल में जैनिज्म के वीडियो से कवर कर सकते हैं। आइए अब हम बात करेंगे Buddhism के फाउंडर गौतम बुद्ध के बारे में। गौतम बुद्ध। गौतम बुद्ध महावीर के कंटेम्प्ररी थे। उन्हें सिद्धार्थ और शाक्य मुनि के नामों से भी जाना जाता है। एक ट्रेडिशन के अनुसार उनका बर्थ 567 बीसी में एक शाक्य क्षत्रिय फैमिली में कपिल वस्तु के पास लुम्बिनी में हुआ, जो कि नेपाल में है। यह जगह आज यूपी के बस्ती डिस्ट्रिक्ट से कुछ ही दूरी पर है। गौतम बुद्ध के फादर शुद्धोदन कपिल वस्तु के एक इलेक्टेड लीडर माने जाते हैं, जो शाक्य क्लैन के हेड थे। उनकी मदर माया देवी कोशलान डायनेस्टी की एक प्रिंसेस थी। इससे यह साफ है कि बुद्ध एक नोबल फैमिली से बिलोंग करते थे और एक रिपब्लिक स्टेट में रहने के कारण एगैलिटेरियन बिलीफ्स यानी समान अधिकारवादी थे। बचपन से ही उनका मेडिटेशन से बड़ा लगाव था।
उनकी मैरिज अर्ली एज में ही हो गई थी, लेकिन उन्हें कभी मैरिड लाइफ में इंटरेस्ट नहीं रहा। यहां पर फोर साइट्स के फेमस इंसिडेंट का जिक्र आता है। बचपन की एक भविष्यवाणी में कहा गया कि सिद्धार्थ या तो बुद्ध बनेंगे या फिर एक ग्रेट किंग। अब उनके फादर ने उनको ग्रेट किंग बनने की मंशा रखते हुए उन्हें पैलेस की लग्जरी में बंद करके रखा। उनतीस साल की एज में जब पहली बार वो अपनी पैलेस से बाहर निकले तो उन्हें चार सीन्स दिखाई दिए। पहले उन्हें एक ओल्ड पर्सन दिखाई दिया जिसने उन्हें एजिंग के कॉन्सिक्वेंसेस से अवगत कराया। दूसरे सीन में उन्हें एक सिक पर्सन मिला जिसको कोई डिजीज थी। उसने यह बताया कि सारे ह्यूमन बींग्स को डिजीज और पेन होना निश्चित है। तीसरे सीन में उन्हें एक डेड बॉडी दिखाई दी। उनके चैरियटियर ने उन्हें बताया कि डेथ को रोकना इंसान के लिए नामुमकिन है। चौथा सीन एक एसेटिक यानी तपस्वी का था जिसने अपने आप को ह्यूमन सफरिंग सर्च करने में डिवोट किया हुआ था। इन फोर साइट्स के बाद ही उन्हें ह्यूमन सफरिंग को खत्म करने और रीबर्थ की साइकिल से फ्री होने की प्रेरणा मिली। उनतीस साल की एज में ही उन्होंने अपने घर का त्याग कर दिया। समाज के लोगों में फैली मिजरी से वो काफी इन्फ्लुएंस्ड थे और उसका सोल्यूशन ढूंढना चाहते थे। सात साल तक वो एक जगह से दूसरी जगह भ्रमण करते रहे और पैंतीस साल की एज में उन्होंने एक पीपल ट्री के नीचे एनलाइटनमेंट को पाया। इसी कारण से जगह का नाम बोध गया पड़ा, जो कि आज बिहार में है। इसी के बाद उनको द इनलाइटेंड वन यानी बुद्ध कहा जाने लगा। अपनी इस लंबी जर्नी में उन्होंने लोगों से अपने आइडियाज शेयर करना चालू किया, जिसे सरमन कहते हैं। पहला सरमन उन्होंने सारनाथ बनारस में दिया। उनकी फिजिक काफी स्ट्रांग थी, जिसके कारण वो एक दिन में ही काफी लंबी जर्नी कर पाते थे। सिर्फ बारिश के सीजन को छोड़कर वो लगातार घूमते रहते, मेडिटेट करते और प्रीच करते रहते थे। चालीस साल तक यही सिलसिला चलता रहा। इस दौरान उन्हें दूसरे सेक्ट्स के सपोर्टर्स जैसे ब्राह्मण्स भी मिले, जिनको उन्होंने आसानी से डिबेट्स में डिफीट किया। उनकी मिशनरी एक्टिविटीज ने कभी भी रिच और पुअर, हाई और लो, मैन और वुमन में डिस्क्रिमिनेट नहीं किया, जो उनके इगैलिटेरियन बिलीफ्स का एक एग्जाम्पल है। 487 बीसी में कुशीनगर में 80 साल की उम्र में उनकी डेथ हो गई। ये जगह आज ईस्टर्न यूपी के देवरिया डिस्ट्रिक्ट के कसिया नाम के विलेज में है। यहां यह जानना जरूरी है कि सिक्स्थ सेंचुरी बीसी में बुद्ध के एग्जिस्टेंस का कोई आर्कियोलॉजिकल एविडेंस अभी तक नहीं मिला है। कौशाम्बी, श्रावस्ती, वाराणसी, वैशाली और राजगृह जैसी सिटीज जिनमें बुद्ध की प्रेजेंस का दावा किया जाता है, वो सभी फिफ्थ सेंचुरी बीसी के बाद ही अर्बनाइज हो पाई। दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं Buddhism की डॉक्ट्रिन्स की। Doctrines of Buddhism.
गौतम बुद्ध वास्तव में एक प्रैक्टिकल रिफॉर्मर थे जिन्होंने उस समय की सोसाइटी की रियलिटीज को एक्सेप्ट किया और उसके खिलाफ लड़ाई लड़ी। उन्होंने खुद को समाज की सामान्य समस्याओं से जोड़ा जो लोग डेली लाइफ में सफर कर रहे थे। उनका यह मानना था कि वर्ल्ड सौरो यानी कि शोक से भरा हुआ है और लोगों की सफरिंग का मेन कारण उनकी डिजायर्स हैं। यदि इन डिजायर्स को कॉन्कर कर लिया जाए तो इंसान निर्वाणा को पा लेता है, जिसके बाद वो बर्थ और डेथ के साइकिल से फ्री हो जाता है। उनका कहना था कि निर्वाणा कोई प्लेस नहीं है जहां पहुंचा जा सकता है, बल्कि ये एक एक्सपीरियंस है जिसको इसी लाइफ में पाया जा सकता है। Buddhism में कोई भी सुप्रीम डेटी या गॉड को इस्टेब्लिश नहीं किया गया। बुद्ध ने ह्यूमन मिजरी को एलिमिनेट करने के लिए एट फोल्ड पाथ यानी अष्टांगिका मार्ग को रेकमेंड किया। थर्ड सेंचुरी बीसी के एक टेक्स्ट में इस पाथ का मेंशन किया गया है। इस एट फोल्ड पाथ में इंक्लूडेड है राइट ऑब्जर्वेशन यानी सम्यक दृष्टि, राइट डिटर्मिनेशन यानी सम्यक संकल्प, राइट स्पीच यानी सम्यक वाणी, राइट एक्शन यानी सम्यक कर्मांत, राइट लाइवलीहुड यानी सम्यक आजीविका, राइट एफर्ट यानी सम्यक व्यायाम, राइट अवेयरनेस यानी सम्यक स्मृति और राइट कंसर्न यानी सम्यक समाधि। बुद्ध के अनुसार यदि मनुष्य इस एट फोल्ड पाथ को फॉलो करेगा तो वो अपने आप को रिचुअल्स को फॉलो करने की नेसेसिटीज से दूर रख पाएगा और निर्वाणा की ओर अग्रसर हो पाएगा और ऐसा करके वो अपने फाइनल डेस्टिनेशन को पाने में सक्सेसफुल हो पाएगा। बुद्ध की सबसे इंपॉर्टेंट फिलॉसफीज में से एक थी मिडिल पाथ। इसके हिसाब से इंसान को लग्जरी और ऑस्टेरिटी यानी तपस्वी जीवन के बीच में रहने के उपदेश दिए। दोनों ही चीजें एक्सेस में नहीं होनी चाहिए। यही फिलॉसफी बुद्ध को महावीर से अलग बनाती है, जहां महावीर ने स्ट्रिक्ट ऑस्टेरिटी को फॉलो करने को कहा। बुद्ध ने अपने फॉलोअर्स के लिए एक कोड ऑफ कॉन्डक्ट भी बनाया। उसके प्रिंसिपल टेनेट्स कुछ इस प्रकार थे। डू नॉट कमिट वायलेंस यानी हिंसा मत करो। Do not covet the property of others यानी दूसरों की संपत्ति की कामना मत करो। डू नॉट यूज इंटॉक्सिकेंट्स यानी मादक द्रव्यों का प्रयोग मत करो। Do not tell a lie यानी झूठ मत बोलो। Do not indulge in sexual misconduct and adultery यानी व्यभिचार से दूर रहें। आप देखेंगे कि ये टीचिंग्स हमें जैनिज्म में और बाकी सभी रिलीजन्स में भी देखने को मिलती हैं। बुद्ध के अनुसार हर इंसान खुद ही अपनी हैप्पीनेस के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। ये फीचर Buddhism के इंडिविजुअलिस्टिक कंपोनेंट को दर्शाता है। दोस्तों, जैनिज्म और Buddhism इसी दौर में राइज हुए। तो एक नजर डालते हैं दोनों के डॉक्ट्रिन्स के डिफरेंसेस में। Comparison with Jainism.
Buddhism cycle of birth and death में बिलीव करता है, जो कि सिर्फ निर्वाणा यानी एनलाइटनमेंट से ब्रेक हो सकता है, जबकि जैनिज्म इंसान के गुड और बैड डीड्स के हिसाब से चलता रहेगा जब तक लिबरेशन अचीव नहीं होता। Buddhism में सिन को डिफाइन नहीं किया गया है, जबकि जैनिज्म में दूसरों को हार्म पहुंचाना सिन बताया गया है। बुद्धिस्ट टीचिंग के अनुसार लाइफ को सफरिंग बताया गया है, जो डिजायर्स के कारण उत्पन्न होती हैं। एट फोल्ड पाथ को फॉलो करके इंसान इससे बच सकता है। जैनिज्म सभी लिविंग बीइंग्स की रिस्पेक्ट पर स्ट्रेस करता है और लिबरेशन का माध्यम फाइव वाउज बताए गए हैं। Buddhism के दो मेन सेक्ट्स हैं, महायान और हीनयान। जैनिज्म के दो मेन सेक्ट्स हैं, श्वेतांबरस एंड दिगंबरस। दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और देखते हैं Buddhism के फीचर्स, और यह भी देखेंगे कि किस तरह Buddhism का स्प्रेड हुआ। Features of Buddhism and causes of its spread. Buddhism ने गॉड और सोल के एग्जिस्टेंस को डिनाई किया और यह फीचर इंडियन रिलीजन्स की हिस्ट्री में एक रेवोल्यूशन की तरह देखा जा सकता है। Buddhism ने वर्ण सिस्टम को अटैक किया, जिसके कारण वो लोअर स्ट्रेटा के लोगों से अटैच हो पाया। इसमें शुरुआती दौर में किसी भी तरह के फिलोसॉफिकल डिस्कशन को इनकरेज नहीं किया गया, जिसके चलते आम आदमी इससे अट्रैक्ट हुए। ब्राह्मणिज्म के कंपैरिजन में Buddhism लिबरल और डेमोक्रेटिक रिलीजन के तौर पर उभर कर आया। Buddhism ने पर्टिकुलरली नॉन वैदिक एरियाज के लोगों को अपील किया। बुद्ध की पर्सनैलिटी और उनकी प्रीचिंग के मेथड्स के कारण Buddhism का स्प्रेड काफी तेजी से हुआ। उन्होंने ईविल को गुडनेस से और हेट्रेड को लव से फाइट करने की बात कही। विट और प्रेजेंस ऑफ माइंड से उन्होंने अपने ओपोनेंट्स को टैकल किया। पाली लैंग्वेज, जो कि प्राकृत लैंग्वेज का एक टाइप है, उसने कॉमन लोगों के बीच Buddhism के स्प्रेड में कंट्रीब्यूट किया। और बुद्ध ने रिलीजियस ऑर्डर यानी संघ को ऑर्गेनाइज किया, जो हर तरह की कास्ट, क्रीड और सेक्स के लोगों के लिए खुला था। इन बुद्धिस्ट ऑर्डर्स यानी संघ में विमेन को भी मेन के बराबर का अधिकार मिला। स्लेव्स केवल अपने मास्टर्स की परमिशन के बाद ही ज्वाइन कर सकते थे। संघ को ज्वाइन करने के लिए कॉन्टिनेंस यानी संयम, पॉवर्टी और फेथ होना जरूरी था। तो ओवरऑल अगर देखा जाए तो Buddhism के तीन प्रिंसिपल एलिमेंट्स थे, बुद्ध, धम्म और संघ। ऑर्गेनाइज्ड प्रीचिंग और संघ की मदद से Buddhism बहुत तेजी से प्रोग्रेस करने लगा। मगध, कोशाल और कौशाम्बी जैसे कई रिपब्लिकन स्टेट्स के रूलर्स और वहां के लोगों ने Buddhism को अपनाया।
बुद्ध की डेथ के 200 साल बाद अशोक ने Buddhism को एम्ब्रेस किया। अशोक ने अपनी मिशनरी एक्टिविटीज से Buddhism को सेंट्रल एशिया, वेस्ट एशिया और श्रीलंका तक पहुंचाया और Buddhism को एक वर्ल्ड रिलीजन बना दिया। Buddhism का ओरिजिन जरूर इंडिया में रहा, पर यह इंडिया से डिसअपियर हो गया, लेकिन South Asian, South East Asian और ईस्ट एशियन कंट्रीज में फॉलो किया जाता है। दोस्तों, गौतम बुद्ध की डेथ के बाद उनकी टीचिंग्स को कंपाइल करने के लिए एक काउंसिल का गठन किया गया। आगे चलकर टोटल चार काउंसिल्स Buddhism में हुई। इन काउंसिल्स पर एक नजर डालते हैं। Buddhist councils. First council king Ajatashatru के पेट्रोनेज में 483 बीसी में हुई। मंक महाकश्यपा ने इसको प्रिसाइड किया। राजगृह के सत्तपानी केव में यह काउंसिल हुई। बुद्ध की टीचिंग्स यानी सुत्त को प्रिजर्व करने और डिसाइपल्स के रूल्स बनाने के लिए यह काउंसिल हुई। इसी काउंसिल में बुद्ध की टीचिंग्स को तीन पिटकास में डिवाइड किया गया। सेकंड काउंसिल किंग कालाशोका के पेट्रोनेज में वैशाली में 383 बीसी में हुई। इसको सबाकमी ने प्रिसाइड किया। थर्ड काउंसिल किंग अशोका के पेट्रोनेज में 250 बीसी में पाटलिपुत्र में हुई। मोगलीपुत्ता तिस्सा ने इसको प्रिसाइड किया। फोर्थ काउंसिल कुषाण टेंपल के किंग कनिष्क के पेट्रोनेज में 72 एडी में कुंडलवन कश्मीर में आयोजित की गई। वासुमित्र ने इसको प्रिसाइड किया। फोर्थ काउंसिल इंपॉर्टेंट रही क्योंकि इसी काउंसिल में Buddhism दो सेक्ट्स महायान और हीनयान में डिवाइड हो गया। दोस्तों, आज Buddhism हजारों सेक्ट्स और स्कूल्स ऑफ थॉट्स में डिवाइडेड है। इनमें से कुछ इंपॉर्टेंट स्कूल्स और उनकी बेसिक आइडियोलॉजी को समझते हैं। Schools of Buddhism. महायान, इसका लिटरल मीनिंग है ग्रेट व्हीकल। इसके अंतर्गत बुद्ध को गॉड की श्रेणी में रखा गया। बुद्ध की आइडल वर्शिप को इंपॉर्टेंस दी गई। महायान Buddhism नॉर्थ इंडिया और कश्मीर में ओरिजिनेट हुआ और बाद में सेंट्रल एशिया, ईस्ट एशिया और साउथ ईस्ट एशिया में स्प्रेड हुआ। चाइना, कोरिया, तिब्बत और जापान में इस बुद्धिस्ट स्कूल को फॉलो किया जाता है। हीनयान, इसका लिटरल मीनिंग है लेसर व्हीकल। इसमें बुद्ध की ओरिजिनल टीचिंग्स पर स्ट्रेस दिया गया। आइडल वर्शिप को रिजेक्ट किया गया। सेल्फ डिसिप्लिन और मेडिटेशन के थ्रू इंडिविजुअल सैल्वेशन को पाने की बात कही गई। थेरावड़ा हीनयान स्कूल का ही सेक्ट है। ओरिजिनल बुद्ध टीचिंग्स के सबसे करीब इसको माना जाता है। श्रीलंका में इसका डेवलपमेंट हुआ और वहां से साउथ ईस्ट एशिया में इसका स्प्रेड हुआ।
कैम्बोडिया, लाओस, म्यांमार, श्रीलंका और थाईलैंड में यह डोमिनेंट है। वज्रायना यानी द व्हीकल ऑफ थंडरबोल्ट, इसको तांत्रिक Buddhism भी कहा जाता है। 900 सीई में इंडिया में यह स्टार्ट हुआ। इसमें कुछ स्पेशलाइज्ड नॉलेज वाले लोगों को ही इंपॉर्टेंस दी गई है। इसके काफी स्ट्रिक्ट रिचुअल्स को फॉलो किया जाता है। अब एक नजर डालते हैं इंपॉर्टेंट बुद्धिस्ट टेक्स्ट्स पर। मेजर बुद्धिस्ट टेक्स्ट्स। बुद्ध की टीचिंग्स ओरल थी, जिसको संघ के मेंबर्स ने मेमोराइज किया और स्पेशल ओकेजन्स में रिसाइट किया। फर्स्ट काउंसिल में थ्री पिटकास में इसको डिवाइड किया गया और 25 बीसी में पाली लैंग्वेज में इनको लिखा गया। पहला विनया पिटका, इसमें मंक्स और नन्स के लिए रूल्स ऑफ कॉन्डक्ट और मोनास्टिक लाइफ में फॉलो किए जाने वाले डिसिप्लिन को मेंशन किया गया है। दूसरा सुत्त पिटका, इसमें बुद्ध की मेन टीचिंग्स यानी धम्म को एक्सप्लेन किया गया है। इसको पांच निकायज में डिवाइड किया गया है। दिघा निकाया, अंगुत्तरा निकाया, खुद्दका निकाया, संयुक्त निकाया और मध्यमा निकाया। तीसरा है अभिधम्म पिटका, इसमें मंक्स की टीचिंग्स का फिलोसॉफिकल एनालिसिस दिया गया है। इसी तरह के कुछ और इंपॉर्टेंट बुद्धिस्ट टेक्स्ट्स हैं, जैसे दिव्या वंदना, दीपावंसा, महावंसा, मिलिंद पन्हा एटसेट्रा। दोस्तों, जैसा कि हमने देखा कि Buddhism इंडिया से डिसअपियर हो गया, लेकिन ये किन कारणों की वजह से हुआ, आइए जानते हैं नेक्स्ट सेक्शन में। Causes of decline of Buddhism. Twelfth century के अंत तक Buddhism इंडिया से ऑलमोस्ट एक्सटिंक्ट हो गया। दोस्तों, कोई भी रिलीजन स्टार्ट होने का बेसिक कारण स्पिरिट ऑफ रिफॉर्म होती है, लेकिन समय के साथ वो रिचुअल्स और सेरेमनीज के सामने झुक जाता है। ब्राह्मणिज्म्स के जिन ईविल से लड़ाई लड़ते हुए Buddhism का राइज हुआ था, वही उसके डिक्लाइन का कारण बना। बुद्धिस्ट चैलेंज से लड़ने के लिए ब्राह्मण्स ने अपने रिलीजन को रिफॉर्म किया। उन्होंने कैटल वेल्थ को प्रिजर्व करने की बात कही और विमेन और शूद्रास को हेवन में एडमिशन का अश्योरेंस दिया। बुद्धिस्ट मंक्स धीरे धीरे मेन स्ट्रीम लोगों से कट ऑफ होते चले गए। उन्होंने कॉमन पीपल की लैंग्वेज यानी पाली को अबैंडन कर दिया और संस्कृत को अपना लिया, जो कि इंटेलेक्चुअल्स की लैंग्वेज थी। फर्स्ट सेंचुरी के बाद से ही मंक्स ने आइडल वर्शिप प्रैक्टिस करना चालू कर दिया। रिच ऑफरिंग्स और रॉयल ग्रांट्स के चलते बुद्धिस्ट मॉनेस्ट्रीज के मंक्स की लाइफ ईजी हो गई। कुछ मॉनेस्ट्रीज जैसे नालंदा ने करीब 200 विलेजेस से रेवेन्यू कलेक्ट करना चालू कर दिया। सेवेंथ सेंचुरी तक बुद्धिस्ट मॉनेस्ट्रीज ईज लविंग लोगों के डोमिनेशन में आ गई और गौतम बुद्ध ने जिन करप्ट प्रैक्टिसेस को प्रोहिबिट किया उसी का सेंटर बन गई। इस नए तरह के Buddhism को वज्रायना बोला गया।
ब्राह्मण रूलर पुष्यमित्र शुंग ने बुद्धिस्ट्स को परसिक्यूट किया। इसी तरह के कई इंस्टेंसेस हमें हिस्ट्री में देखने को मिलते हैं। हुन किंग मिहिर कुल ने हंड्रेड्स ऑफ बुद्धिस्ट्स को मार दिया। शशांक ऑफ गौड़ा ने बोधि ट्री को गिरवा दिया, जहां बुद्ध को इनलाइटनमेंट मिला। ट्रैवलर हुएन सैंग के अनुसार करीब 1600 स्तूपास को डिस्ट्रॉय कर दिया गया और हजारों मंक्स और फॉलोअर्स को मार दिया गया। साउथ इंडिया में शैवाइट्स और वैष्णवाइट्स ने अर्ली मिडीवल एरा में जैन और बुद्धिस्ट्स दोनों को ही अपोज किया। इन कॉन्फ्लिक्ट्स के चलते Buddhism वीक हो गया। मॉनेस्ट्रीज के रिच होने के बाद टर्किश इन्वेडर्स स्पेशली इन्हीं को टारगेट करने लगे। उन्होंने मॉनेस्ट्रीज को लूटा और बुद्धिस्ट्स की एक बड़ी संख्या को मौत के घाट उतार दिया। इन्हीं सब कारणों से ट्वेल्थ सेंचुरी तक Buddhism इंडिया से वर्चुअली डिसअपियर हो गया। लेकिन डिसअपियर होने के बावजूद Buddhism ने इंडियन सोसाइटी और इकोनॉमी पर अपनी छाप छोड़ी। आइए जानते हैं नेक्स्ट सेक्शन में significance and influence of Buddhism. पहले बात करते हैं इनइक्वालिटी एंड पॉवर्टी पे Buddhism के व्यूज की। दोस्तों, नॉर्थ ईस्ट इंडिया में iron ploughshare based agriculture, traders और कॉइन्स के कारण ट्रेडर्स और नोबल्स ने अच्छी खासी वेल्थ जोड़ ली थी। इसके कारण सोसाइटी में सोशल और इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज क्रिएट हो गई। Buddhism ने लोगों को वेल्थ न अक्यूमुलेट करने की हिदायत दी। Buddhism के अनुसार पॉवर्टी से हेट्रेड, क्रूअल्टी और वायलेंस जन्म लेता है, इसीलिए पॉवर्टी का खत्म होना जरूरी है। अब बात करते हैं वर्ण क्लासिफिकेशन के बेसिस की। Buddhism के हिसाब से वर्ण क्लासिफिकेशन इंडिविजुअल एक्शन और क्वालिटीज पर बेस्ड था, अनलाइक ब्राह्मणिज्म जिनके लिए वर्ण क्लासिफिकेशन बर्थ पर बेस्ड था। अनडाउटेडली Buddhism का मेन ऑब्जेक्टिव था सैल्वेशन ऑफ द इंडिविजुअल और निर्वाणा। अब बात करते हैं status of women and Shudras की। Buddhism का विमेन और शूद्रास के लिए ओपन होना सोसाइटी पर एक इंपॉर्टेंट इंपैक्ट कहा जा सकता है, क्योंकि विमेन और शूद्रास को हमेशा ही सेम कैटेगरी में रखा जाता था ब्राह्मणिज्म में। उन्हें वैदिक टेक्स्ट्स पढ़ने और सेक्रेड थ्रेड को पहनने की आजादी नहीं थी और Buddhism में कन्वर्ट होते ही उन्हें इस इंफीरियॉरिटी मार्क्स से फ्रीडम मिला। वहीं मैन्युअल लेबर की बात करें तो Buddhism ने मैन्युअल लेबर का विरोध नहीं किया। इनफैक्ट बोध गया में मिले एक सेकेंड सेंचुरी स्कल्पचर में बुद्ध को प्लाव करते हुए देखा गया है। अब करते हैं कैटल की बात। कैटल की इंपॉर्टेंस पर स्ट्रेस देते हुए Buddhism ने कंट्री की कैटल वेल्थ को बूस्ट किया। एक अर्ली बुद्धिस्ट टेक्स्ट सुत्तानीपता में कैटल को फूड, ब्यूटी, स्ट्रेंथ और हैप्पीनेस अर्थात अन्नद, वन्नद, बलद और सुखद प्रदान करने वाला डिक्लेयर किया और इसी कारण उनकी प्रोटेक्शन पर स्ट्रेस दिया। ब्राह्मणिकल फिलॉसफी में काउ की सेक्रेडनेस और नॉन वायलेंस की बात अपेरेंटली बुद्धिस्ट टीचिंग से ही इंस्पायर्ड है। अब बात करेंगे Buddhism में रैशनलिज्म की।
दोस्तों, Buddhism ने लोगों को सुपरस्टिशन से बाहर निकालकर लॉजिक और मेरिट के आधार पर अपने जजमेंट्स करने को कहा। इसका मतलब Buddhism ने कहीं ना कहीं रैशनलिज्म को प्रमोट किया। वहीं Buddhism ने एक नई तरह की लैंग्वेज हाइब्रिड संस्कृत को डेवलप किया, जिसमें पाली और संस्कृत को ब्लेंड किया गया। ईस्ट इंडिया में कुछ टेक्स्ट्स अपभ्रंश लैंग्वेज में लिखे गए। बुद्धिस्ट मॉनेस्ट्रीज लर्निंग के लिए ग्रेट सेंटर्स की तरह उभर कर आईं, जिन्हें रेजिडेंशियल यूनिवर्सिटीज भी कहा जा सकता है, जैसे नालंदा और विक्रमशिला इन बिहार, वल्लभी इन गुजरात। Buddhism का इंडियन कल्चर में भी काफी कंट्रीब्यूशन रहा। आइए एक नजर डालते हैं। Contribution to Indian culture. Buddhism का सबसे इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन रहा कॉन्सेप्ट ऑफ अहिंसा, जो आज भी इंडियन वैल्यूज में दिखाई पड़ता है। गांधी जी भी इससे प्रभावित रहे। Buddhism ने एंशिएंट इंडिया के आर्ट पर अपना प्रभाव छोड़ा। इतिहासकारों की माने तो इंडिया में वर्शिप की जाने वाली first human statue probably Buddha की ही कही जा सकती है। फेथफुल डेविटीज ने बुद्ध की लाइफ इवेंट्स को स्टोन में पोर्ट्रे किया। बोधगया, सांची और भारत में मिले बुद्धिस्ट आर्टिस्टिक एक्टिविटी का एक इल्यूमिनेटिंग एग्जाम्पल कहे जा सकते हैं। गौतम बुद्ध की पैनल इमेजेस फर्स्ट सेंचुरी के बाद से ही हमको देखने को मिलती हैं। ग्रीक और इंडियन स्कल्पचर्स ने मिलकर नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर में एक नई आर्ट को क्रिएट किया, जो गांधारा आर्ट के नाम से प्रचलित हुई। मंक्स के रेजिडेंस के लिए रॉक्स में कट करके रूम्स बनाए गए, जिसके बाद बर्बर हिल्स, गया और वेस्टर्न इंडिया के नासिक के आसपास केव आर्किटेक्चर की शुरुआत हुई। साउथ के कृष्णा डेल्टा और नॉर्थ में मथुरा में भी बुद्धिस्ट आर्किटेक्चर फ्लरिश हुआ। कंक्लूजन। तो दोस्तों, ये थी कहानी Buddhism के राइज और उसके इंडिया पर इन्फ्लुएंस की। ये सच है कि Buddhism इंडिया से डिसअपियर हुआ, लेकिन सराहनीय है कि वर्ल्ड में आज भी Buddhism एक इंपॉर्टेंट रिलीजन है। सिर्फ Buddhism में ही नहीं, बुद्ध की टीचिंग्स और उनके आइडियल्स के लिए रिस्पेक्ट आपको हर तबके के लोगों में देखने को मिलेगी। ऐसा कहा जा सकता है कि बुद्ध ह्यूमैनिटी के लिए एक ग्रेट इंस्पिरेशन है।